हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बत्तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनते हैं कि करके फिर उसका उत्तर करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, ये तकरीबन बारह तेरह वर्षों से विदेश में है और ये जानना चाहते हैं कि गुरुजी अभी इंडिया आने का मन कर रहा है, यहाँ मन नहीं लगता। अगर मैं इंडिया आऊँगा तो जितना अर्निंग विदेश में कर रहा हूँ क्या उतना अर्निंग इंडिया में कर पाऊँगा? सर्वप्रथम सेकंड क्वेश्चन, अभी इनको यूपीएससी में काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट जगा है, तो क्या गुरुजी यूपीएससी के योग है या फिर अधिकारी पोस्ट के, उस विषय में इनको जानकारी चाहिए। तीसरा क्वेश्चन था, आगे लाइफ में कैसी लाइफ रहेगी हमारी, कितना अर्न कर पाऊँगा लाइफ में, कितना बड़ा कुछ अचीव कर पाऊँगा कि नहीं। चौथा क्वेश्चन था, हमारे हथेली पर कुछ अच्छे इंडिकेशंस वगैरह बन रहे हैं, फ़िश टाइप की आकृति केतु पर है, उसके विषय में पूरी तरह जानकारी दे दीजिए। तो इस विषय पर इनको सारी जो भी इनके क्वेश्चन है उस विषय पर इनको सारी जानकारी मिलेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर बेल आइकन को नहीं दबाया वो भी प्रेस कर दें ताकि हमने हम जो लेटेस्ट वीडियोस अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और चैनल को शेयर ज़रूर करें। तो सर्वप्रथम इनके सवालों पर चलते हैं। इनका जो सवाल था कि यूपीएससी के विषय में, तो जैसा मैं इनकी हथेली को देख पा रहा हूँ तो ग्रहों की स्ट्रेंथ अच्छे तरीके से बहुत ही अच्छी इनकी हथेली पर है, पहली चीज़। सेकंड वन, भाग्य रेखा इनकी बहुत ही स्ट्रांग इनकी हथेली पर है, जैसा आप देख पा रहे हो। लेकिन सिर्फ भाग्य रेखा और ग्रहों की स्ट्रेंथ से यूपीएससी जैसी प्रतिष्ठित जॉब में सफलता नहीं मिलती है। उसके लिए आपकी सूर्य रेखा जो कि आपकी मेहनत की सूचक है, उसकी स्थिति आपकी हथेली पर अच्छी होनी चाहिए, इवन वो बहुत बड़ी होनी चाहिए। मैं आप इनका भी डाउट्स क्लियर कर दूं कि आप सोच रहे हो सही बात है, आपकी लाइन ऑफ एजुकेशन भी है, आपको बेसिक कंसेप्ट्स भी होगा, लेकिन जो इस सूर्य रेखा इतनी छोटी क्या फील कर रही है ना कि आप सोचते हो लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हो सही तरीके से, उतना ज़्यादा मेहनत नहीं हो पा रहा है आपसे। तो जैसे जैसे आप मेहनत करोगे इस रेखा में आपको इंक्रीजमेंट दिखेगा और अधिकारी पोस्ट के लिए ये रेखा बड़ी होनी अति आवश्यक है, नहीं तो ये क्लर्कियल पोस्ट की सूचक है कि आप एक क्लर्क के पोस्ट पे रहोगे और उससे धीरे धीरे प्रमोशन होगा आपके मेहनत के दम पर। तीसरी चीज़ मैं क्या मिसिंग कर पा रहा हूँ कि आपके लाइफ लाइन में अभी जिस एज से आप गुजर रहे हो उस एज में मैं कोई प्रोग्रेस लाइन फील नहीं कर पा रहा हूँ। तो क्या है ना, एकदम बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल वाला सक्सेस तो बहुत मुश्किल है और आजकल के समय में यूपीएससी जैसा प्रतिष्ठित जॉब एक्सट्रीम लेवल के सक्सेस को ही मैं मानता हूँ। उसके बाद तीसरी चीज़ क्या है कि आपके बुद्ध फिंगर मैं समझ पा रहा हूँ कि थोड़ी छोटी जा रही है और बुद्ध पर कुछ बहुत विशेष स्ट्रेंथ वाली खड़ी रेखाएँ नहीं हैं। तो इस विषय पर तो कहा जा सकता है कि यूपीएससी का पूर्णता योग आपकी हथेली पर नहीं है। अब आप मेहनत करो, फिर एग्जामिन करा लो छः मंथ के बाद अपने पाम को, देखूंगा जो चीज़ें सच लगेंगी बताऊंगा। मैं हमेशा सच के आधारित पर बात बोलता हूँ। पहला क्वेश्चन इनका था। सेकंड क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ कि ये विदेश में है, तो इस बात की पुष्टि भी आप इनकी हथेली से कर लो सर्वप्रथम, या मैं कर लेता हूँ इनकी हथेली से। देखो, अगर कोई भाग्य रेखा का ब्रांच आपके सूर्य पर्वत की तरफ जाए तो निसंदेह व्यक्ति विदेश से धन कमाता है, ये गारंटी है। तो निसंदेह ये विदेश में होंगे, वहाँ से ये पैसे भी अच्छे खासे अमाउंट में अर्न कर रहे होंगे, ये तय वाली बात है। इंडिया आना ना आना, इंडिया आना ये आपके मन की बात है, ये आपके इच्छा की बात है, इसमें कोई पार्टिकुलरली आपके योग हथेली पर नहीं निकाला जाएगा, ये आपकी इच्छा की बात है। हाँ, मैं ये बता सकता हूँ कि इंडिया आने के बाद आपकी अर्निंग रहेगी कि नहीं। अब आप सोचो, आपकी भाग्य रेखा अच्छी है तभी तो आप जीवन में पैसे कमा रहे हो, सिंपल सा बात है। फेट लाइन अच्छी है, ग्रहों की स्ट्रेंथ अच्छी है, जीवन रेखा पर कोई बहुत विशेष डिस्ट्रैक्शन नहीं है, तभी तो आप पैसे कमा रहे हो, अदरवाइज कहाँ से कमाते। तो आप इंडिया में रहो या इंग्लैंड में रहो या कहीं और रहो, आप पैसे जहाँ भी रहोगे आप कमाओगे। ऐसा कोई स्पेसिफिक साइन नहीं है कि आप विदेश से ही कमाओगे, इंडिया से नहीं कमाओगे। आप जहाँ भी रहोगे, जिस भी जगह वास करोगे, जहाँ आपका धर जाएगा, सर जाएगा, वहाँ आप जाके पैसे कमाओगे। ये गारंटी वाली बात है, क्योंकि आपके साथ ही आपकी हथेली आएगी, आपकी हथेली पर भाग्य रेखा बहुत ही अच्छी है। तो आप जिस भी कंट्री में रहोगे, इंडिया में रहो, फॉरेन में रहो, कहीं भी रहो, आप पैसे कमाओगे। लेकिन हाँ, एक चीज़ और होती है कि अगर आपकी भाग्य रेखा का ब्रांच सूर्य की तरफ जाए तो बेसिकली इंडिकेट करती है कि आपकी फॉरेन से अर्निंग ज़्यादा अच्छी होती है, आपकी फॉरेन सेटलमेंट के योग को ये दर्शाती है, जो आप फॉरेन में अभी वास कर भी रहे हो। तो ये था इनका तीसरा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन था आगे क्या कर पाऊंगा। देखो, आपकी भाग्य रेखा मुझे बहुत इंप्रेस की, बहुत ज़्यादा, बहुत स्ट्रांग भाग्य रेखा है। जैसा मैं ढूंढता हूँ वैसी भाग्य रेखा है ये। और ये भाग्य रेखा अगर फल नहीं देगी तो कौन सा भाग्य रेखा फल देगा। और कंटिन्यू बेसिस पे आपके लाइफ पे है तो अच्छा खासा पैसा कमा लीजिएगा, आप अर्न कर लीजिएगा। साथ साथ अपने रॉयल्टी की सूचक भी आपकी बन रही है लास्ट पीरियड में कि आपका अंतिम पीरियड आपके जीवन का बहुत ही अच्छा बीतेगा। तो धन के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, लाइफ लाइन पे कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है, बहुत ही अच्छी अमाउंट में है, बहुत अच्छी अवस्था में है, तो अच्छा ही अर्न करिएगा आप लाइफ में, अच्छा ही कमा लीजिएगा। अब कितना वो आपकी मेहनत पर भी डिपेंड करता है, लेकिन कमाई के योग बहुत ही अच्छे हैं। अब चलता है शाइन के विषय में। तो इसके लिए मैं इनकी दूसरी हथेली लाता हूँ, क्योंकि इनको ऐसा लग रहा था इनके सूर्य पर्वत पर फिश जैसे कुछ आकृति बन रही है, ये इनको बेसिकली लग रहा था। तो मैंने इनका इंक लगा के एक पिक मंगाया ताकि मैं इसके अच्छे तरीके से पुष्टि कर दूँ। और आप सभी जानते हो कि जब तक कोई प्रबल इंडिकेशंस मुझे फील नहीं होता है कि ये बनेगा या फिर ये है, तब तक मैं उसके विषय में कोई टिप्पणी नहीं करता हूँ। तो देखो, इनके सूर्य माउंट को सर्वप्रथम देख लेते हैं। तो इनको मैं बताता हूँ कहाँ देख के क्या लग रहा होगा। ये वाली जो मैं सब समझता हूँ इंसान के मन में क्या चलता है, ये वाली अब देखो, ये वाली जो मुख्य एक रेखा ऐसे करके डेवलप कर रही है, ये इनको बेसिकली फील हो रहा होगा कि ये फिश जैसी आकृति बन रही है। किसी को भी लग सकता है, बट अगर आप इसको ठीक से देखो ना तो ये अगर ये वाली रेखा यहाँ से आए और ये रेखा यहाँ से आके अटैच्ड हो तो ही ये फ़िश जैसी आकृति मानी जाएगी, अदरवाइज नहीं। तो ये मे बी चांसेस है कि फॉर्मेशन स्टेज में बन सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, आपके कर्मों पर डिपेंड करता है, सूर्य की कृपा आप पर है, नो डाउट है। मे बी चांसेस है कि नहीं भी बने, ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो दोनों पॉसिबिलिटीज़ आपको लेके चलनी पड़ेंगी, बन भी सकता है, नहीं भी बन सकता है। हाँ, इसके लिए मैं आपको एक प्रबल उपाय दे दूंगा जिसके वजह से सूर्य की कृपा आप पे और हो जाएगी। मैं ये तो नहीं बोलूँगा वो उपाय करने के बाद आपके हथेली पर फिश बन ही जाएगा, लेकिन आपके ऊपर सूर्य की असीम कृपा हो जाएगी और सूर्य की कृपा होने के बाद ही ऐसे कुछ इंडिकेशन साइन आपके हथेली पर दिखते हैं या बनते हैं। तो पहला चीज़ था। सेकंड वन था कि एक बहुत अच्छे योग आपकी हथेली पर जो कि बहुत स्ट्रांग योग है, आपकी केतु माउंट पे बनने वाला, बहुत स्ट्रांग फिश, बहुत स्ट्रांग। ये बेसिकली आपके भाग्य रेखा के साथ है और इसका फल क्या होगा, सर्वप्रथम पहला फल आपके लाइफ में आकस्मिक धन लाभ की स्थिति बहुत ही अच्छी बनेगी। आपके लाइफ में आपको फील नहीं होगा, जहाँ से आप एक्सपेक्ट नहीं करोगे या जिस लेवल के आप टैलेंट नहीं रखते होगे उतना पैसा आप अर्न करोगे। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और ये भाग्य रेखा के साथ है तो व्यक्ति को भाग्य का साथ बहुत अच्छा मिलता है। एक फिश की एनर्जी मिल गई आपके भाग्य रेखा के साथ और ये आपके धन को कमाने में बहुत मदद करेगी, बहुत ज़्यादा। एक गरीब परिवार से जन्म लेने के बावजूद, क्योंकि मैं ये क्यों बोल पा रहा हूँ, क्योंकि आपकी जुपिटर यहाँ से वीक है और यहाँ पे एक हल्का सा लाइन है, साथ साथ आपके पैतृक संपत्ति को कोई बहुत विशेष इंडिकेशंस नहीं है और स्टार्टिंग का आपका जीवन रेखा मुझे प्रबल फील करवा रहा है कि बहुत अच्छी एक नॉर्मल मध्यम परिवार में आपने जन्म लिया होगा और वहाँ से आप अगर वहाँ तक पहुँचे तो बस ये फर्स्ट की वजह से और अपने क्लियर भाग्य रेखा की वजह से। तो ये कुछ अच्छे इंडिकेशंस आपकी हथेली पर बन रहे हैं। तीसरी कुछ इंडिकेशंस भी अच्छी हैं, बहुत अच्छी आपको शुक्र पे स्क्वायर नुमा आकृति फील होगी, ये बहुत प्रबल है, शुक्र की माउंट बहुत प्रबल है। तो ये एक बहुत अच्छा योग मैं समझ पा रहा हूँ आपकी हथेली पर। ये क्या बेसिकली दे रही है आपको, ये आपको लग्जरी का सुख में हर एक तरह के लग्जरी को सुख को आपको देगी, साथ साथ शुक्र के नेगेटिविटी को कम करेगी, आपकी पर्सनालिटी अच्छी होगी, बोल्ड पर्सनालिटी होगी, लोगों से लोग आपसे इम्प्रेस होते होंगे और जीवन भर आप अपने लाइफ में अच्छे खासे अमाउंट में पैसे अर्न करोगे, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। साथ साथ जिस जिस भी लेवल के आप व्यक्ति हो, साथ साथ आपकी जो मिसेस होगी वो काफ़ी सपोर्टिव होगी। तो ये कुछ अच्छे इंडिकेशंस मैंने देखा आपके हथेली पर जो कि बन रहे हैं और साथ साथ शुक्र पे कुछ डार्क मनी की लाइनें हैं, लेकिन हाँ कुछ पारिवारिक टेंशन्स भी मैं बखूबी देख पा रहा हूँ। इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है पारिवारिक टेंशन में, थोड़ा सा क्या इवन डार्क है तो प्रॉब्लम तो बेसिकली ये क्रिएट करती है। फैमिली की टेंशन रहती है मूलतः, लेकिन व्यक्ति को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इनकी जीवन रेखा कितनी स्ट्रांग, भाग्य रेखा कितनी अच्छी, इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, डोंट वरी.
उसके बाद देखो तो एक बहुत ही अच्छी लग्जरी की रेखाएँ आपकी हथेली पर बन रही हैं, जो कि आपकी लग्जरी लाइफ की सूचक है, बट ये एक है तो क्या है ना, मध्यम स्तर की लग्जरी की सुख रहेगी, ये बेसिकली इंडिकेट कर रही है। तो ये था इनका तीसरा क्वेश्चन। उसके बाद मैं एक योग आपको और दिखाता हूँ कि एक बहुत अच्छी मनी ट्रायंगल नुमा आकृति मैं देख पा रहा हूँ आपकी हथेली पर। अगर ये अभी प्रॉपर ये स्ट्रेंथ वाली नहीं है, अगर ये स्ट्रेंथ वाली होती है तो फर्दर आपके फ्यूचर में आपको बहुत बेनिफिट करेगी, बहुत ज़्यादा पैसे के रिगार्डिंग। तो ये कुछ अच्छे योग थे आपकी हथेली पर। अब आपका जनरल एनालिसिस के लिए चलते हैं वहाँ से, और जो भी बचे खुसे योग है मैं उसके विषय में सारी जानकारी आपको दे दूंगा। तो सर्वप्रथम देखो इनकी थंब को, इनका थंब ज़रूरत से ज़्यादा बोल्ड, बहुत स्ट्रांग थंब मैं बखूबी देख पा रहा हूँ इनकी हथेली पर, बहुत स्ट्रांग थंब है इनकी। और थंब पर एक क्वेश्चन था इनका कि सर ये जो ऐसी रेखाएं हैं इसका मेनली क्या मतलब है। देखो ये पोर्शन आपके लॉजिकल एबिलिटी का है, ये पोर्शन आपके सम्मान की रक्षा करने का है। तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों की वाणी थोड़ी सी कभी कभार कटुक हो सकती है, ऐसे लोग कभी कभार कुछ अपशब्द का प्रयोग कर सकते हैं, कुछ भी तरह, कोई भी तरह का अपशब्द जो कि इनको नहीं बोलना चाहिए, जिसके रिगार्डिंग मे भी चांसेस है कि इनको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो अगर आपकी इस जीवन पर ऐसे कुछ स्थितियां बन रही हैं तो कृपया करके उस अपशब्द को आप ख़त्म करें और उसका उच्च आप उसको अपने मुंह से ना निकालें, क्योंकि हो सकता है कि वो आपके लिए कष्टप्रद साबित हो सकता है। लेकिन ये बहुत ही स्ट्रांग इनकी सम्मान की रक्षा इजी वे में कर पाएंगे। फिर देखो तो इनकी डिज़ायर्स की लाइनें बहुत खूब इनकी हथेली पर बनी है। इंसान काफ़ी ज़्यादा डिज़ायरेबल पर्सनैलिटी का होता है, इंसान की डिज़ायर्स बहुत ही ज़्यादा रहती हैं। फिर आप फील करो इनका फर्स्ट फैलेंज बहुत स्ट्रांग, इच्छा शक्ति तो काबिल तारीफ। और ऐसे लोग ना सबसे प्लस पॉइंट क्या होता है ना, डरते नहीं है, घबराते नहीं है, कहीं भी चले जाएंगे ना, हिम्मत उतना ही रहेगा, हिम्मत में कोई कमी नहीं, कोई कमी नहीं, और कभी किसी के पास झुक नहीं सकते। पहला चीज़ हो गया। सेकंड वन आप देखो तो इनकी फिंगर, जुपिटर फिंगर बड़ी रह रही है, ईगो हर्ट की प्रॉब्लम। लाइफ के अर्ली एज में इंसान की किसी वजह से अगर इंसान को किसी के बात से दुख हो गया ना तो इंसान उसको छोड़ देगा, सर्वप्रथम इंसान उसको छोड़ देगा और अपने ईगो के चक्कर में इंसान कुछ भी अचीव कर लेगा। अगर आपके हथेली पर नेगेटिव योग बनेंगे तो नेगेटिव वे में, पॉजिटिव बनेंगे तो पॉजिटिव वे में। तो खुशी की बात यह है कि आपकी हथेली पर पॉजिटिव योग बन रहे हैं और आपको ईगो हर्ट की प्रॉब्लम होगी। It means कि आपको दूसरे की बात अच्छी नहीं लगती होगी अगर आपके विरुद्ध कोई व्यक्ति बात करता होगा तो। फिर देखो इनकी सैटर्न, सूर्य की अटैचमेंट है तो इंसान की कैलकुलेशन अच्छी होती है, इंसान कैलकुलेटिव पर्सनैलिटी का होता है। साथ साथ इंसान कोई भी कार्य करता है अपने जीवन में ना तो वो सोच समझ के बारीकियों के साथ करता है, हिम्मत बहुत ही अच्छा रहता है।
सैटर्न की उभार हो गई तो मेहनती, निसंदेह, न्यायप्रिय व्यक्ति होते, किसी का एक पैसा लेके जी नहीं सकते, किसी को धोखा वोखा देने का भी इनका कोई इरादा नहीं रहता। फिर आप देखो तो बुध फिंगर हल्की छोटी जा रही तो छोटी जा रही है तो इसका एक नॉर्मल नेगेटिव पॉइंट आएगा, क्योंकि इनके बुध में अच्छी खासी प्रधानता है, अच्छी खासी स्ट्रेंथ ली हुई है। तो एक नेगेटिव पॉइंट क्या आएगा ना, इंसान कभी कभार इंसान का डिसीजन ऐसे होंगे जो कि इंसान को पछताने पर मजबूर करते। इसकी दो वजह होंगी, पहला अगर समझदारी का आप लूप निकालो तो थोड़ी डिस्टर्ब जा रही है, थोड़ी नीचे जा रही है, तो ये आप डिसीजन कभी भी लो तो उसको थोड़ा सा सोच के लो। इसका उपाय यही है कि आप कोई भी चीज़ निर्णय लो, कोई भी आप किसी भी कार्य को करो तो उसके विषय में थोड़ा जानकारी ले लो और सोच समझ के करो। फिर देखो तो एक स्क्वायर पाम इनका आ रहा है, साथ साथ गुलाबी पाम है, तो धन की आगमन अच्छी रहेगी। और स्क्वायर पाम होने से व्यक्ति मेहनती होता है, साथ साथ ग्रहों में अच्छी स्ट्रेंथ है, इंसान मेहनत से कभी नहीं कतराता। 25 वर्ष के बाद इंसान के जीवन में उन्नति स्टार्ट होती है। फिर देखो जुपिटर, यहाँ पर एक लाइन है जो कि इनकी फैमिली टेंशन को रिप्रेजेंट करती है। इनके री, इनके रिलेटिव्स होंगे, इनके कोई रिलेटिव्स इनके अच्छे, इनके विषय में अच्छा नहीं सोचते होंगे, इनके, इनके हितैषी नहीं होंगे, रिलेटिव से इनको बेसिकली प्रॉब्लम होगा। यहाँ से उबारे नॉर्मल स्तर की मान सम्मान की प्राप्ति मिल जानी है। फिर आप देखो तो इनके सैटर्न पॉइंट यहाँ से काफ़ी दबाव है, तो व्यक्ति यहाँ से उबारे तो व्यक्ति वेट गेन करता है, लेकिन उस वेट गेन का उसके जीवन, उसके मेहनत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंसान काफ़ी एनर्जेटिक रहता है, मेहनती रहता है। फिर देखो तो भाग्य रेखा एकदम यहाँ से कर्व लेके यहाँ आई है तो जुपिटर तक जा रही है, सरकारी क्षेत्र से लाभ दिखा रही है। अगर आप नॉर्मल स्तर के जॉब का प्रिपरेशन करो गवर्नमेंट जॉब में ही क्लर्कियल पोस्ट का, तो आपको ईजी वे में वो पोस्ट मिल जाना है। और उसके बाद देखो तो ये एक फॉरेन सेटलमेंट के योग बन रही, तभी तो ये फॉरेन जा पाए, फॉरेन से अर्न कर रहे हैं। फिर आप देखो तो इनकी हथेली पर लाइन ऑफ एजुकेशन, तो धरातल बेसिक की नॉलेज बहुत ही अच्छी होगी। इंसान को सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है ना कि व्यक्ति को बेसिक नॉलेजेस बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, ये सबसे बड़ी चीज़ मैं बता रहा हूँ। इनके बेसिक नॉलेजेस में कोई कमी नहीं आती। फिर आप देखो इनकी हथेली पर एक लाइन जो है ये इनके एक जॉब प्रोफेशन एक इनकम को इंडिकेट करती है। व्यक्ति का एक सोर्स ऑफ इनकम इनके लाइफ में ज़रूर से रहता है। फिर आप देखो इनकी हथेली पर सूर्य बुध की पोर्शन अच्छी है, तो व्यक्ति समझदार होता है। बुधादित्य योग की फॉर्मेशन एक टाइप से मैं समझ पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ, तो व्यक्ति समझदारी से कार्य करता है और साथ-साथ व्यक्ति हमेशा हमेशा कोशिश करता है कि जहाँ मेरा फ़ायदा हो वहीं काम करना चाहिए। ये एक अच्छी चीज़ भी मैं मानता हूँ, चूँकि आजकल के मतलबी ज़माने में हाँ मदद करो जितना आपको आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे मदद से मेरे लाइफ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा तो आप ईजी वे में मदद करो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ऐसे व्यक्ति अपना पहले देखते हैं फिर बाद में लोगों की मदद करते हैं। तो मैं तो लोगों को यही कहता हूँ कि अगर आप एबल ही नहीं होगे, आपके पास खाने नहीं है, आप दूसरे का मदद कर रहे हो और भगवान को आप दोष दे रहे हो, तो ये गलत बात है। पहले अपना आप कर लो, उसके बाद आपको लगे कि नहीं मैं अब मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं अगर दस रुपया किसी और को दूंगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आप ज़रूर दीजिए। और कभी कभार बहुत ज़रूरत में तो लोगों की मदद कर दीजिए, ईश्वर आपको देगा, ईश्वर देखता है। लेकिन ईश्वर भी बोलता है कि समझदारी से।
फिर आप देखो तो इनकी हथेली पर कुछ ऐसी रेखाएँ हैं जो खड़ी लाइनें, इनका क्वेश्चन था, इसका मतलब क्या है, ये आपके नेचर को की सूचक है कि आप बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं, लोगों का अच्छा सोचने वाले हैं, किसी के प्रति कोई गलत भावना रखने वाले व्यक्ति नहीं है, मिलनसार व्यक्ति हैं, लोगों से जुड़ा हुआ कार्य करिएगा तो आपके लाइफ में फ़ायदेमंद रहेगा। फिर देखो इनकी मंगल, दोनों मंगल स्ट्रांग बहुत ज़्यादा, तो ज़मीन ज़्यादा अपनी लाइफ में आप चाहोगे तो बना लोगे। प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होती है और सबसे बड़ी बात क्या होती है ना, स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है ऐसे व्यक्तियों की, बहुत ज़्यादा अच्छी स्वास्थ्य के की सूचक है ऐसी मंगल की स्थितियाँ आपकी हथेली पर। फिर और लॉजिकल भी रहते हैं ऐसे लोग। फिर देखो चंद्रमा बहुत ब्रॉड, तो ऐसे लोगों का विदेश से संबंध बनता ही बनता है। एक यात्रा की लाइनें हैं तो यात्रा बेसिकली करेंगे ही। और ऐसे लोगों का जो उन्नति होता है घर से दूर जाके ही होता है। और मैं बताया करता हूँ ग्रहों की स्ट्रेंथ रहेगी तो बीच में आपको गड्ढा नुमा आकृति फील होगा, तो तकरीबन पच्चीसवें वर्ष का इनके लाइफ में पैसे की आगमन अच्छी आई होगी, अच्छे पैसे कमाए होंगे इन्होंने। शुक्र बहुत ही अच्छा है, खाने पीने के बहुत ज़्यादा शौकीन, पर्सनालिटी वाइज अच्छे, और साथ साथ ऐसे लोग सबसे बड़ी की बात क्या होती है ना कि ऐसे लोग हमेशा जवान दिखना चाहते हैं। ऐसे लोग को सजना धवजना और कहीं ना कहीं अपने पर से सेहत पर ध्यान देना, सुंदरता पर ध्यान देना और कहीं ना कहीं अच्छा पहनना, अच्छा खाना बहुत पसंद होता है। शुक्र आपके फैमिली टेंशन्स को थोड़ा कम कर रही है जुपिटर की वजह से जो आपके फैमिली टेंशन्स आ रहे हैं आपके जीवन पर। फिर देखो शुक्र पर जैसा मैंने बताया स्क्वायर है, ये वाली बहुत ही परफेक्ट स्क्वायर है, कुछ लग्जरी की रेखाएँ, हाँ कुछ टेंशन्स की भी, पारिवारिक टेंशन्स की भी रेखाएँ हैं जो कि आपको फैमिली टेंशन्स जरूर दिए होंगे आपकी अर्ली एज में। और हल्का फुल्का ट्रेडिंग वाले भी कुछ योग डेवलप करें। अगर आप ट्रेडिंग करो, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करो तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और साथ साथ देखो तो कुछ मनी की रेखाएँ हैं जो कि आपके पैसे समय समय पर इंडिकेट कर रही हैं। गारमेंट्स वाला काम करोगे, बिजनेस करोगे, कपड़ों का बिजनेस करोगे, अच्छा खासा उन्नति पाओगे अपने जीवन में। फिर देखो जीवन रेखा बहुत स्ट्रांग, बचपन का लाइफ थोड़ा सा तकलीफ दे रहा, एक बहुत अच्छी कट थी इनके अठारहवें साल में जो कि इनको काफ़ी ज़्यादा परेशान की होगी। फिर उनके बाद इनकी लाइफ लाइन बहुत ही स्ट्रांग रूप से चली है और ऐसे जीवन रेखा आपको दीर्घायु एज रिप्रेजेंट कर रही है। अब देखो एक इस मोल के विषय में चर्चा करता हूँ, तो ये मोल बेसिकली यहाँ पर है। तो कुछ ऐसे देखो मोल अच्छा नहीं होता, बहुत केसेस में मोल अच्छा नहीं होता, अब एक्सेप्शन तो कुछ भी हो सकता है, बट मैक्सिमम केसेस में मोल आपकी हथेली पर अच्छा नहीं माना जाता है। तो ये बेसिकली ये मोल क्या इंडिकेट कर रही है, ये मोल क्या इंडिकेट कर रही है, ये मोल आपके ऐसे पार्ट पर है, ना तो ये आपकी लाइफ लाइन पर है और ना तो ये आपके माइंड रेखा पर, ये बीच में है। तो कुछ सिस्ट आपके बॉडी में फॉर्म करते हैं जो कि आपके लिए कोई नुकसानदेह नहीं होते, सारे सिस्ट कैंसरियस कैंसरस नहीं होते। तो बस वही बात है हथेली के साथ भी आपको पता होना चाहिए। अब ज़बरदस्ती का कुछ भी योग निकाल दो कि ये मोल तो आपको बहुत धन देगा या ये आपको बहुत निर्धन बना देगा, तो ऐसा कुछ भी स्थिति नहीं है। ये मोल कहीं पर नहीं है, आपके पाम में ना जीवन रेखा पर है, ना आपके प्रॉपर आपके राहु क्षेत्र पर भी ये नहीं है और ना तो आपकी माइंड रेखा पर है। राहु क्षेत्र आपका ये वाला पोर्शन होगा, प्रॉपर वहाँ पर भी नहीं है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, चिंता मत करना, तो कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आने और इस एज से आप गुजर भी चुके हो तो इसके विषय में कोई विशेष टेंशन लेने वाली आवश्यकता नहीं है। तो ये था इनका जीवन रेखा। उसके बाद देखो तो इनकी मस्तिष्क रेखा, तो देखो इनकी मस्तिष्क रेखा यहाँ से आई है, ये वाली, ये वाली इनकी मस्तिष्क रेखा है। तो ये बेसिकली क्या इंडिकेट कर रही है कि चूंकि आपकी जुपिटर सही है और जुपिटर वहाँ पर आपका वीक ज़्यादा है, तो आपके सगे संबंधी के द्वारा आपके लाइफ में कोई ऐसा टेंशन ज़रूर हुआ होगा जिसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा मेंटली प्रेशर का सामना करना पड़ा होगा। सर्वप्रथम ये पच्चीस साल तकरीबन एक तेईस से लेकर पच्चीस के बीच में कोई ना कोई सामाजिक अवहेलना। और दूसरी चीज़ क्या है कि अगर आप देखो तो एक लाइन यहाँ पर ये बन रही है, ये आपकी दोहरी माइंड रेखा है जो कि आपके तकरीबन चौबीसवें वर्ष या तेईसवें वर्ष में एक्टिवेट थी, या फिर मान के चलो ये पामिस्ट्री में एक दो साल होता है तो बाईस से लेकर चौबीस के बीच में एक्टिवेट थी। उस समय आपको दिमाग में बल मिला होगा, बल प्रदान हुआ होगा, आपको सोचने की क्षमता बढ़ी होगी, मैच्योरिटी लेवल आप पा लिए होंगे अपने जीवन में, और आप कुछ ऐसा निर्णय लिए होंगे जो आपके लाइफ का जीवन चेंजिंग निर्णय होगा। ये चूंकि बहुत अच्छी रेखा है, माइंड रेखा के बल को इंडिकेट कर रही है आपके जीवन पे। और अगर इनके जीवन रेखा को ठीक से देखो तो हल्की हल्की सी प्रोग्रेस लाइन है जो कि तकरीबन एक चौंतीसवें वर्ष में है। फिर अगर आगे चल के देखो तो ये तकरीबन आपके बयालीसवें वर्ष में, फिर तकरीबन ये आपके पचासवें वर्ष के राउंड है। तो प्रोग्रेस लाइन है, फिर तकरीबन एक और आगे बढ़ रही है पच-, लगभग छप्पनवें वर्ष के आयु में। तो ये कुछ इंडिकेशंस आपके प्रोग्रेस है जो कि आपकी भाग्य रेखा भी बखूबी इंडिकेट कर रही है। बहुत सुंदर भाग्य रेखा आपकी हथेली पर है जो कि आपकी लाइफ टाइम है। और इनकी माइंड रेखा फिर अच्छी चली है, इनके तकरीबन तैंतीसवें वर्ष के बाद बहुत ही अच्छी इनके माइंड रेखा चली है और हार्ट लाइन भी अच्छी है, लेकिन हाँ ये बैलेंसिंग बहुत अच्छी नहीं है। तो क्या है ना, व्यक्ति कभी कभार ब्लैंक हो सकता है, कभी कभार इनको समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे क्या करना चाहिए, कुछ ब्लैंकिश की प्रॉब्लम हो सकती है। और वही बात आती है कि इंसान थोड़ा नर्वस हो सकता है, लेकिन और ग्रहों की स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है तो इंसान को वो बल दे देगी, थंब स्ट्रांग है तो इनकी पर्सनैलिटी को वो कंट्रोल कर लेगी। तो बहुत सी चीज़ें पामिस्ट्री में होती है, बट कभी कभार इंसान से गलतियाँ हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। हार्ट लाइन चूँकि बहुत अच्छी है तो बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं, ना रूड, और एक मध्य एक बैलेंस पर्सनैलिटी के व्यक्ति होते हैं ऐसे लोग। फिर आप देखो जिनकी फेट लाइन बहुत स्ट्रांग, इनकी तकरीबन इनकी यहाँ से एक मनी ट्रायंगल भी है, तो बाईसवें के बाद से तो बहुत ही अच्छी इनकी फेट लाइन चली इनके लाइफ के एंड तक, और ये फॉरेन के योग भी आ रहे थे, तो भाग्य रेखा के रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी समस्याएं नहीं है मेरे समझ से। आपकी भाग्य रेखा बहुत उत्तम है, आपको बहुत अच्छा फल देने वाली है। लाइफ आपका अच्छा स्पैन होगा, जब भी जो धन चाहिए आप कमा पाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रॉपर्टी के कोई विशेष योग मैं आपके हथेली पर नहीं देख पा रहा हूँ।
अगर एकाध यहाँ पर कुछ स्क्वायर नुमा आकृति बनेगी तो आप प्रॉपर्टी अपने लाइफ पे बना पाओगे, इसी में बना पाओगे। और ये कोई ट्रायंगल आपके हथेली पर नहीं है, इसको ट्रायंगल मत समझना, ये आपकी हार्ट लाइन की ब्रांच है। तो प्रॉपर्टी के फिलहाल कोई बहुत विशेष योग नहीं, लेकिन हाँ मंगल की प्रधानता है, दोनों मंगल की, तो एक आध प्रॉपर्टी छोटा मोटा बना पाओगे। साथ साथ आपकी भाग्य रेखा बहुत अच्छी है, एक छोटा मोटा प्रॉपर्टी बना पाओगे। लेकिन अगर यहाँ पर स्क्वायर बन जाता तो सोने में सुगंध हो जाता, एक दो तीन मल्टीपल प्रॉपर्टी आप बना पाते। फिलहाल मैं नहीं देख पा रहा हूँ, मे बी चांसेस है, मे बी चांसेस है आगे चल के डेवलप करे, कोई बड़ी बात नहीं है, करती है, बहुत से हथेली पर करती है। अभी आपकी एज कुछ नहीं है, छत्तीस वर्ष के बाद भी होती है, कोई बड़ी बात नहीं है, फिलहाल नहीं है। उसके बाद अगर आप देखो तो इनकी मनी ट्रायंगल, तो मनी ट्रायंगल भी थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्ट अवस्था में, इट मीन्स कि थोड़ी बहुत डिस्ट्रैक्शन है इसमें, बहुत ज़्यादा अच्छे स्ट्रेंथ में नहीं है। अगर ये रहती तो ये बहुत पैसे देते, चूँकि भाग्य रेखा आपकी बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है। तो ये था इनके हथेली का पूरा विश्लेषण। एक चीज़ के विषय में और बताता हूँ, इनकी मणिबंध रेखा बहुत ही प्रबल है, तीनों मणिबंध रेखा बहुत अच्छी मैं देख पा रहा हूँ। ये आपके बेसिकली फेजेस को दर्शा रही हैं। फर्स्ट मणिबंध रेखा पहला फेज, तो पहला फेज अगर आप फील करो तो ये थोड़ी डिस्टर्ब अवस्था में मैं देख पा रहा हूँ। अगर आप देखो तो यहाँ पर से ये वाली थोड़ी डिस्टर्ब अवस्था में, लेकिन सेकंड और थर्ड फेज काफ़ी अच्छा है। तो 25 से लेकर 75 के बीच की स्थिति आपके जीवन में बहुत ही अच्छी मैं देख पा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग देख पा रहा हूँ। आप अच्छा खासा अर्न करोगे, वो आपकी भाग्य रेखा से भी बखूबी दिख पा रहा था। तो ये था इनके मणिबंध रेखा के विषय में कुछ जानकारी जो इनको चाहिए जानना भी था सर कि हमारे ये बताओ कि हमारे हथेली पर मणिबंध रेखा का क्या इफेक्ट है बेसिकली और ये क्या फल देंगी। तो बेसिकली मैं आपकी हथेली पर जो देख पा रहा हूँ वो इस टाइप की फल की स्थिति में है। और एक चीज़ में इनका और क्वेश्चन था, ये वाली रेखाएं सर क्या होती है मूलतः, ये जो वाली रेखाएं बन रही है तो ये आपकी जीवन रेखा का ही एक आप ब्रांच समझ लो जो कि यहाँ से निकल के आई है और सीधा वहाँ गई है। तो ये आपको मैंने पहले ही बता दिया कि ये दीर्घायु सेंस में इसको आप ले सकते हो, निसंदेह ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये था इनके हथेली का पूरा विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। और अगर आप मेरे से पर्सनली परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा watsap number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।